पहले बात प्रधानमंत्री मोदी वर्सेस राहुल गांधी की। प्रधानमंत्री मोदी ने आज गुजरात से कांग्रेस पर बड़ा हल्ला बोला। प्रधानमंत्री ने कहा कि जनता कांग्रेस के 30 साल के मुकाबले एनडीए के 4.5 साल के काम को देख ले। प्रधानमंत्री ने गुजरात से हमला बोला तो वहीं कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने दिल्ली से पलटवार कर दिया। दो तस्वीरें आपके सामने। राहुल ने कहा कि मौजूदा सरकार गरीबों की नहीं अमीरों की सरकार है। राहुल ने नोटबंदी से लेकर राफेल तक सरकार को घेरा है। और सबसे पहले बात प्रधानमंत्री मोदी की कर लेते हैं। उन्होंने क्या क्या बातें कही हैं गुजरात से। गुजरात के सूरत और dandi के दौरे पर हैं प्रधानमंत्री मोदी और सूरत में प्रधानमंत्री मोदी हवाई अड्डे के नए टर्मिनल बिल्डिंग का उद्घाटन करने पहुंचे। जब सूरत हवाई अड्डे पहुंचे वहां की तस्वीरें हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री ने कहा था कि 100 पैसा जाता है तो लोगों तक 15 पैसा ही पहुंचता है। अब बाकी के 85 पैसे कौन सा पंजा खाता था ये मुझसे मत पूछिएगा।
भाइयों बहनों, आपको मालूम है 30 साल तक हमारे देश में अस्थिरता का दौर रहा। त्रिशंकु पार्लियामेंट बनी, किसी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला, जोड़ तोड़ करके सरकारें चलाई गई, जिसका मर्जी पड़े उस तरफ खींचता चला गया, देश वहीं का वहीं अटक गया और कुछ बातों में पीछे चला गया। पिछले 4-4.5 साल से हम आगे बढ़ पा रहे हैं, उसका एक प्रमुख कारण है देश की जनता ने समझदारी से वोट डाला और त्रिशंकु की 30 साल पुरानी बीमारी से देश को मुक्त कर दिया, पूर्ण बहुमत की सरकार बना दी। और नई पीढ़ी देख सकती है कि पूर्ण बहुमत की सरकार कड़े फैसले भी ले सकती है, बड़े फैसले भी ले सकती है, हिम्मत के साथ देश को आगे बढ़ा सकती है। और ये काम हमने किया। पूर्ण बहुमत की सरकार का एक महात्म्य है। पूर्ण बहुमत की सरकार जवाबदेह भी होती है। आज कोई भी मुझे, कुछ लोग सवाल पूछते हैं कि नोटबंदी से क्या फायदा हुआ। उन्हें ये सवाल उन युवाओं से भी पूछना चाहिए जिन्हें नोटबंदी के बाद कम हुई घरों की कीमतों का लाभ मिलना शुरू हुआ है। उस गरीब और मध्यम वर्ग से सवाल पूछना चाहिए जिसका घर का सपना अब साकार होना संभव हुआ है।
वैसे आपको याद दिला दें, 15 पैसे।